उत्तर प्रदेश परिवहन निगम ने घाटे से उवरने के लिए बड़ा फैसला लिया है। अब यात्रियों की संख्या कम होने पर रोडवेज बसों का संचालन नहीं किया जाएगा। इस नए नियम से रोडवेज भले ही अपना मुनाफा बढ़ाने की कोशिस कर रहा है। लेकिन इससे यात्रियों की मुसीबत बढ़नाता है। यूपी रोडवेज के नए नियम के अनुसार अब दिन में 35 और रात में 25 से कम सवारी होने पर रोडवेज बसों का संचालन नहीं किया जाएगा। अपर प्रबंद निदेशा की ओर से जारी आदेश के मुताविक रोडवेज को रोजाना 20 करोड रुपए राजस जुटाने का लक्ष दिया गया है। जबकि रोडवेज इससे काफी पीछे है। इससे देखते हुए 55 प्रतिसस से कम लोड़ फैक्टर होने पर रात्री का आदेश में कहा गया है कि आत्रियों के कम होने पर उन्हें दूसरी बसों में ट्रांसपर किया जाए। दूसरी और ग्रामीड सेवाओं और दिन के लिए भी टाइम टेवल तै किया गया है। आदेश के अनुसर ग्रामीड रूटों पर संचालित बसें साम 7 बजे तक गंतब इस्थल पर पहुँच जाएं और सुबह 7 बजे से पहले वहां से ना चलें। इसके लिए चालक पर चालक संबंधित गाओं में एक दिन का बिस्राम करें। ऐसे में इन रूटों पर 2 बसो का संचालन प्रतिदिन किया जाता है। इनसे आउस्तन 17 करोड रुपए प्रतिदिन की आये होती है। अब उसको प्रतिदिन 20 करोड रुपए तक करने का लक्ष है। अपर प्रबंद निदेशकन पूरुनागर्ग ने इसके लिए प्रदेश के सभी आरेम को आदेश चारी किया है। मतलब साफ है कि अब एक दिन में 3 करोड रुपए की आये बढ़ानी होगी। यहां गवर करने वाली बात यह है कि यूपी रोड वेज में एक दिन में 17 लाख या 30 सपर करते हैं लेकिन उसके बाद भी विभाग का घाटा कम नहीं हो रहा है।